नमस्कार दोस्तों, हमारी पेपर फर्स्ट की मैनेजमेंट से संबंधित क्लासेस चल रही हैं। पेपर फर्स्ट की यूनिट थर्ड हम कर रहे हैं। यूनिट थर्ड में हमने मैनेजमेंट के वह पार्ट्स उठाए थे जो कॉमर्स से, अकाउंट से रिलेटेड है। क्लियर? इसी क्रम में हम जब आगे बढ़ते हैं तो इसी क्रम में हम आगे देखेंगे पार्ट, इसका जो खंड स है, लेखांकन एवं अंकेशन, इसको भी साथ साथ पूरा कर लेते हैं। देखो क्या होगा कि जो बिजनेस स्टडीज़ वाला जो पार्ट है और जो अकाउंट्स वाला पार्ट है वो सारा एक साथ हम कर लेंगे तो हमारी समझ भी अच्छी बन जाएगी। उसके बाद के जो हमारे पार्ट्स मैनेजमेंट के रह जाएंगे, जिसमें से लीडरशिप और मोटिवेशन की थ्योरीज रह जाएंगी और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर और एचआर मैनेजमेंट के जो जो टर्मिनोलॉजीज हैं उनको भी हम अच्छे से समझ लेंगे। क्लियर? तो मेरा प्रयास ये रहेगा कि आज और कल मैं आपका खंड और से पूरा करा दूं, लेखांकन और अंकेशन वाला पार्ट। उसके बाद हमारी लीडरशिप और मोटिवेशन थ्योरीज रह जाएगी, उसको हम मोस्ट प्रॉब्ली परसों कंप्लीट कर लेंगे। मतलब कहने का मेरा तात्पर्य है कि यूनिट थर्ड जो है उसका खंड ब और खंड स परसों हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। और इसकी इसी जो वीक में मान के चलेंगे, अगर आज चौदह पाँच सात अभी इक्कीस तारीख तक अभी मान के चले पब्लिक एड भी हम हमारा कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करेंगे लेखांकन की दोहरा लेखा प्रणाली, डबल एंट्री सिस्टम को तभी नहीं छुएंगे हम, पहले समझ लेंगे वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीकें, उसके बाद हम डबल एंट्री सिस्टम देख लेंगे, उसके बाद जो बाकी टॉपिक्स हैं उत्तरदायित्व और सामाजिक लेखांकन इत्यादि, उनको भी देख लेंगे। क्लियर? तो शुरू करते हैं साहब। दो वर्ड समझना हमें जरूरी है पहले। एक वर्ड तो है आपका लेखांकन, क्योंकि वित्तीय विवरणों का विवरणों का विश्लेषण हमें करना है, तो एक वर्ड तो हम समझते हैं लेखांकन और दूसरा वर्ड हम समझते हैं वित्तीय विवरण। लेखांकन हो गया मेरे प्यारे दोस्तों अकाउंटिंग, और वित्तीय विवरण हो गया हमारा Financial Statement. और हमारा जो सिलेबस कहता है वो ये कहता है कि आपको क्या करना है, ये जो आपके Financial Statement है इसका एनालिसिस करवा रहा है, वो विश्लेषण करवा रहा है। जब आप अधिकारी बन जाएंगे तो आजकल तो सभी कुछ इकोनॉमी से और कॉमर्स से रिलेटेड हो गया है, तो आपको ये तो आना चाहिए ना कि मैं जिस विभाग में अधिकारी हूँ उस विभाग का फाइनेंशियली किस प्रकार का ताना बाना है। क्लियर? तो अब हम देख लेते हैं लेखांकन, अकाउंटिंग। बैंक में मेरा अकाउंट है, सबने सुना ही है। देखो अकाउंटिंग बेसिकली क्या होता है, अकाउंटिंग यही होता है कि मैंने जो समोसे की दुकान खोली थी ना हलवाई की, तो उसमें मैं जो भी व्यवसाय कर रहा हूँ, खरीद रहा हूँ, बेच रहा हूँ, तो मुझे मालूम तो हो कि मैं क्या लेन देन कर रहा हूँ और उससे मुझे लाभ हो रहा है या हानि हो रही है। मेरा व्यवसाय बढ़ जाएगा तो जो मैं किताबों में लिखता हूँ ना, लाला जी लिखते थे एक लाल सी किताब में, इसको इतना उधार दिया, इतना पैसा आया, ये सारी चीज़ें जब मेरा व्यवसाय बढ़ जाएगा तो मैं कैसे देखूंगा, एक कॉपी से तो संभालने से रहा। तो एक प्रिंसिपल्स होता है अकाउंटिंग का, उसको मैं फॉलो करने लग जाऊंगा और इनको अपने फ़ायदे के लिए, मतलब मेरे व्यवसाय की बढ़ोतरी के लिए, मेरे लाभ हानि को जानने के लिए, मेरा व्यवसाय किस स्थिति परिस्थिति में चल रहा है उसको जानने के लिए मैं क्या करने लग जाऊंगा, लेखांकन करने लग जाऊंगा। लेखों का अंकन, क्या लेख का अंकन, जो लिख रहा हूँ उसको मैं नोट डाउन कर रहा हूँ और अंक हैं बेसिकली, खरीदना बेचना इन्हीं का तो लेख कर रहा हूँ, अंकों का लेख कर रहा हूँ। तो ये हमारी अकाउंटिंग है, हिंदी की खूबसूरती है, शब्द ही बता देते हैं उसका अर्थ। अच्छा, अब देखो साहब लेखांकन में हमें दो तीन चीज़ें क्या क्या देखनी है। जो मैं व्यवसाय कर रहा हूँ तो उसमें क्या आएंगी, पहली चीज़ कीवर्ड पकड़ते चलना, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। व्यवसायिक लेन देन, पहला कीवर्ड तो यही आएगा ना, व्यवसाय कर रहा हूँ तो व्यवसाय से संबंधित लेन देन करना है मुझे। अब व्यवसाय से लेन देन की मैं तीन चीज़ें देखता हूँ। क्या, एक तो देखता हूँ कि मैं चेक करता हूँ कि मैंने लेन देन किया क्या है, आपको सामान बेचा है, खरीदा है, क्या किया है, उसकी सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, रिकॉग्नाइज करता हूँ, पहचान करता हूँ। तो पहला क्या हो गया, पहचान करना, किसकी, व्यवसायिक लेन देनों की पहचान करना। देखो तो रटो मत, इसलिए मैं आपको गैप दे दे के समझा रहा हूँ कि आप थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्मिंग करोगे तो एग्जाम हॉल में रटी हुई डेफिनेशन आपको रिकॉल करने में नहीं तो दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, हमने व्यवसायिक लेन देनों क्या कर लिया, पहले पहचान कर लिया कि विकास जी ने इनको सौ समोसे दिए थे या उसके पैसे लिए थे, ये कौन सा लेन देन है खरीद बेच का, वो मैंने क्या कर लिया सब पहचान कर लिया। ठीक है ना। अब पहचान करने के बाद ये मुझे मानना पड़ेगा कौन सा, कि साहब इसको परचेज में डालना है या सेल्स में डालना है, ये मैंने मान लिया। ठीक है, ये दोनों चीज़ करने के बाद मैं क्या करूँगा, इनको अब बुक्स में लिखना स्टार्ट करूँगा। तो इसका क्या करूँगा मैं, अभिलेखन करूँगा। क्या करूँगा मेरे दोस्तों, अभिलेखन करूँगा। तो इसकी डेफिनेशन क्या बन गई, बड़ी सिंपल हो गया। लेखांकन से आशय क्या है भैया, लेख लेन देनों की, व्यावसायिक लेन देनों की पहचान करना, मानना और उनका अभिलेखन करने एवं, इसमें एक चीज और जोड़ो, एवं आवश्यक सूचनाएं। ठीक है, पुनः बनाते हैं डेफिनेशन को। लेखांकन से क्या अर्थ हो गया भैया, जो व्यावसायिक लेन देन है हमारे, व्यावसायिक लेन देनों की पहचान करने, मानने, अभिलेखन करने एवं आवश्यक सूचनाओं को किनको प्रदान करना है, इन आवश्यक सूचनाओं को जो उपयोग करता है उनको भैया क्या करना, संप्रेषण करना। ठीक है, अभी आवश्यक सूचना ही तो है सारी। अभी जो आवश्यक सूचना है किसको देनी है, ये मेरे को देनी है। और मैं कौन हूँ? इस लेखांकन का उपयोग करता हूँ, इसी को तो देंगे। और मुझे क्या करेंगे? कम्युनिकेट करेंगे, संप्रेषण करेंगे। दो तीन बार देखोगे याद हो जाएगी। चलो बनाते हैं दोबारा से। लेखांकन समझ रहे हैं क्या होता है। पहली चीज, ये जो व्यावसायिक लेन देन है इनकी पहचान करना, इनको मानना और अभिलेखन करना, और अभिलेखन करने के बाद इनके उपयोगकर्ता को संप्रेषण करने की ये एक प्रक्रिया है। क्लियर? तो ये सारा प्रोसेस आप समझ गए। अब आप क्या समझे? मैं इसलिए टाइम ले रहा हूँ कि ये जो पार्ट है ना, ये आर्ट्स वालों के लिए और साइंस वालों के लिए नया पार्ट होता है, तो थोड़ी सी फील आ जाएगी ना एक बार, उसके बाद आप लोग उस गाड़ी को अच्छे से खींच लोगे। लेखांकन, अब हम ये समझे लेखांकन कोई मिठाई नहीं है, लेखांकन कोई ऐसी निर्जीव वस्तु नहीं है, ये एक प्रोसेस के बारे में बोल रहा है। क्या है? एक प्रक्रिया के बारे, बारे में बोल रहा है। और प्रक्रिया क्या है? सॉरी फॉर इंटरप्शन दोस्तों, स्टार्ट करते हैं दोबारा डेफिनेशन को, एक बार और बीच में इंटरप्शन आएगा। क्लियर? चलो कोई नहीं। हमारी डेफिनेशन क्या थी? हम लेखांकन की डेफिनेशन देख रहे थे। लेखांकन की डेफिनेशन क्या है? व्यावसायिक लेन देनों को पहचान करना, मानना, अभिलेखन करना और यह आवश्यक सूचना उपयोगकर्ता को संप्रेषण करना। क्लियर? पुनः बोलूं, अब इसमें आपके दिमाग में आना चाहिए सब प्रोसेस तो वर्ड ही नहीं आया, दोबारा समझ लो। लेखांकन व्यावसायिक लेन देनों की पहचान करना, मानना, अभिलेखन करना और आवश्यक सूचनाओं को उपयोगकर्ता तक संप्रेषण करने की प्रक्रिया है। क्लियर? दोबारा एक बार और फिर बोल लें। देखो संकट ही खत्म कर लो आगे तक का, अभी रट लो, अभी सीख लो। लेखांकन क्या है? व्यावसायिक लेन देनों को पहचान करने, मानने, अभिलेखन करने तथा यह आवश्यक सूचनाओं को उपयोगकर्ताओं को संप्रेषण करने की प्रक्रिया है। क्लियर? चलो नेक्स्ट समझो। अब हमें देखना है वित्तीय विवरण। तो वित्तीय विवरण में हमें पहले एक बार ये देख लेते हैं कि ये वित्तीय विवरण है क्या, उसके बाद हम फिर इसका विश्लेषण बाद में पढ़ेंगे। वित्तीय विवरण, देखो ये हो गया कोई ऐसा स्टेटमेंट है जो आपकी वित्तीय स्थिति के बारे में बता रहा है। जैसे मेरे व्यवसाय की वित्तीय स्थिति कैसी है, आप मेरे बड़े हमदर्द थे, मेरे पास आके आपने पूछा कि साहब आपने जो मिठाई की दुकान खोली थी वर्तमान के उसकी स्थिति कैसी चल रही है। मैंने कहा फाइनेंशियल स्थिति बड़ी अच्छी चल रही है, मतलब उसकी वित्तीय स्थिति बड़ी अच्छी चल रही है। और वित्तीय स्थिति बढ़िया कैसे मैं बताऊंगा, वित्तीय स्थिति मैं उसकी बढ़िया इस प्रकार से बताऊंगा। देखो साहब, मेरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देख लो आप, स्टेटमेंट जो पी एंड एल का है बहुत अच्छा है, लाभ ही लाभ हो रहा है, ठीक है, खूब समोसे बिक रहे हैं, मतलब मौज मौज हो रही है। अब तो मैंने इसमें जलेबी भी बनानी स्टार्ट कर दी। साथ ही साथ वित्तीय विवरण में मैंने बोला कि तुम मेरी बैलेंस शीट भी दे, देख सकते हो। बैलेंस शीट में क्या आता है कि मेरे पास क्या संपत्ति और मेरे दायित्व कितने हैं, ठीक है। तो संपत्ति मैंने बता दी, देखो मैंने तो दुकान भी खरीद ली, मैंने ये मशीनरी भी ले ली, ये ये चीज़ें ले ली, और मेरा दायित्व क्या है, इतनी में लोगों को आ, मैंने जो उधार ले रखा है वो पैसा देना है। तो सारी चीज़ें आपकी लाइबिलिटीज़ में आ जाएंगी जो आपको चुकानी है। क्लियर?
एक मिनट और दोस्तों। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, Financial Statement के बारे में देख रहे थे, क्लियर। तो मैंने कहा था साहब मेरी एसेट्स हैं, मेरी लाइबिलिटीज़ हैं, मेरे लाभ और हानि हैं, उनको मैं क्या कर रहा था, जज कर रहा था। इन वित्तीय विवरणों को जब मैं एनालिसिस करूंगा वो हमें समझना है, लेकिन Financial Statement के बारे में आप एक चीज़ समझ गए कि ये कुछ ऐसे स्टेटमेंट हैं जिनके माध्यम से मैं मेरा प्रॉफिट एंड लॉस, लाभ और हानि चेक कर सकता हूँ। ये ऐसे स्टेटमेंट हैं जिससे मैं अपनी एसेट्स और लाइबिलिटीज़, एसेट्स मतलब हो गई आपकी संपत्ति और लाइबिलिटीज़ हो गई आपकी दायित्व, इनको मैं चेक कर सकता हूँ। दो परंपरागत आप इन्हीं को देख लीजिए, ठीक है। इसको हम बोलते हैं बैलेंस शीट, चिट्ठा जिसको आप बोलते हैं कि मेरी कंपनी की बैलेंस शीट क्या बोलती है, मेरे पास कितने, कितनी संपत्ति और कितने दायित्व हैं, क्लियर। और आपके प्रॉफिट एंड लॉस आपको बताता है कि आपको आय हो रही है या हानि हो रही है, क्लियर। ये हमारा वित्तीय विवरण है। तो वित्तीय विवरण का हम एनालिसिस करना सीखेंगे जो हमारे सिलेबस में है, क्लियर। एक बार वित्तीय विवरण के बारे में और आपको बता दूं, वित्तीय विवरण की डेफिनेशन भी आप देख लीजिए क्या होगी। वित्तीय विवरण एक उद्यम की, इसमें कीवर्ड और आपको जोड़ दूं मैं, उद्यम मतलब आपकी हो गई जो भी आपकी एंटरप्राइज है। हाँ जी, वित्तीय विवरण क्या हो गई? वित्तीय विवरण हो गई एक उद्यम की परिसंपत्तियों एवं दायित्वों एवं पूंजी की स्थिति को प्रकट करने वाला विवरण होता है, ठीक है। और इसमें एक चीज और जोड़ लेना, ये हमेशा एक विशेष समय अवधि के लिए होता है, जैसे कि तीन महीने, छः महीने, एक वर्ष। लाभ और हानि ऐसा थोड़ी कि दस साल का मैं काउंट करूंगा। हाँ, मैंने पी एंड एल अकाउंट बनता है मेरा, हर क्वार्टरली बनता है, फिर ईयरली मेरी रिटर्न जाती है। तो मैंने एक साल में देखूंगा, सरकार भी तो देखेगी ना भाई इसने समोसे की दुकान खोली है, कितना पैसा कमाया, तो वो मेरे P and L account check करेगी साल भर के, फिर रिटर्न भरनी है। तो एक विशेष समावधि के अंतर्गत मेरे को देखना होता है, क्लियर। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देख लेंगे फाइनेंशियल जो स्टेटमेंट है, वित्तीय विवरण, इनको एनालिसिस कर लेंगे कितने टाइप से होते हैं। चलिए दोस्तों टेक्निक समझ लेते हैं। वित्तीय विश-, विवरण विश्लेषण की तकनीकें, मोटी मोटी सात तकनीक हैं। इसमें जो रेशो है, ये अनुपात विश्लेषण है, ये सारे करने के बाद हम देखेंगे कि रेशो एनालिसिस में तीन पार्ट होते हैं और उसमें बहुत सारे आपको छोटे-छोटे से फार्मूलाज देखने को मिलेंगे। सीधे दो नंबर का क्वेश्चन आएगा, रेशो एनालिसिस को हम देखेंगे। पहला हम देख लेते हैं हॉरिजॉन्टल। देखो हॉरिजॉन्टल है, इसी को हिंदी में बोलते हैं हम क्षैतिजीय विश्लेषण। क्लियर? पहले हॉरिजॉन्टल समझते हैं। टेंशन मतलब बहुत सिंपल चीज़ें हैं। देखो हॉरिजॉन्टल क्या बोलता है, हमें विश्लेषण करना है और ये सबसे सिंपल विश्लेषण टेक्निक है। ये क्या बोलता है कि मेरे व्यवसाय को जैसे पिछले साल मुझे कितना लाभ हुआ, इस साल कितना लाभ हुआ, पिछले साल मेरी कितनी संपत्ति थी, इस साल मेरी संपत्ति घड़ी घटी या बढ़ी, पिछले साल मेरे दायित्व कितने थे, इस साल मेरे कितने दायित्व हैं, इनका क्या करता है, विश्लेषण करता है। कहने का तात्पर्य ये है, क्षैतिजीय विश्लेषण से आशय मेरा ये है कि दो समयावधि में, जो दो समयावधि है, इन दो समयावधि अंतराल के आपके पी एंड एल और या बैलेंस शीट, ठीक है ना, इनको हम क्या बोलेंगे, वित्तीय लेखों। दो समय अवधियों के अंतर्गत आपके वित्तीय लेखों का क्या करता है, विश्लेषण करता है। सिंपल। क्षैतिजीय में आपने क्या देखा, हॉरिजॉन्टल में हमने देखा कि मेरे दो वर्षों के, तीन वर्षों के जो भी भैया मेरे प्रॉफिट एंड लॉस या बैलेंस शीट थी, मेरे जो वित्तीय विवरण थे, उनका मैं विश्लेषण करूंगा दो समय अवधियों का, तो भैया वो क्या कहलाएगा, मेरा क्षैतिजीय हॉरिजॉन्टल एनालिसिस कहलाएगा, ठीक है ना। और इसी को हम एक नाम से और जानते हैं, इसको तुलनात्मक विश्लेषण भी बोलते हैं। क्या, कंपैरेटिव एनालिसिस। तुलना कर रहे हैं इसमें हम दो अवधियों के आपके खातों की या वित्तीय लेखों की। क्लियर? पुनः समझ लो, रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। क्षैतिजीय हॉरिजॉन्टल को हम तुलनात्मक विश्लेषण तकनीक भी कहते हैं। क्लियर? इसमें हम क्या देखते हैं, दो या दो से अधिक समय अवधियों की एक फर्म की लाभप्रदता या उसके जो वित्तीय लेखे हैं उनका हम विश्लेषण करते हैं। क्लियर? सिंपल, आपको रटना नहीं है। मेरे जो वित्तीय लेखे हैं उनके दो या दो से अधिक समय अवधियों का विश्लेषण करना ही क्या कहलाता है, तुलनात्मक विश्लेषण तकनीक कहलाता है। हॉरिजॉन्टल कहते हैं इसको, या हिंदी में क्षैतिजीय तकनीक कहते हैं। क्लियर? दूसरा देखो ट्रेंड। ट्रेंड से क्या तात्पर्य, कहते हैं ना कई बार क्या ट्रेंड चल रहा है आजकल कपड़ों का, फैशन का। पहले तो भैया जीन्स थी वो बड़ी चौड़ी चौड़ी हुआ करती थी, फिर बहुत बिल्कुल चिपके चिपके स्किन आने लग गई, अब तो भैया ऊंची होने लग गई, पैरों से तीन फीट ऊपर रख लेते हैं लोग बाग जीन्स को। तो ये क्या ट्रेंड है। ट्रेंड से मतलब एक, एक हम वो देख रहे हैं कि इस वर्ष क्या था, नेक्स्ट ईयर क्या है, उसके नेक्स्ट ईयर क्या है। क्लियर? ये हम ट्रेंड देख रहे हैं। और ट्रेंड भी हम जब देखेंगे तो उसमें हम किसी एक मानक लेके चलेंगे। किसी से तो आप देखोगे ना भैया, मानक लेके चलोगे कि ये पीरियड है, इसको मैंने मानक लिया, इससे आगे गया तो भैया मेरे व्यवसाय में लाभ हो या हानि गया, उससे पहले मेरे व्यवसाय में लाभ या हानि थी। ये हम किस में विश्लेषण करते हैं, ट्रेंड के अंतर्गत करते हैं। क्लियर? ट्रेंड क्या हो गया साहब, हिंदी में इसको बोलते हैं प्रवृत्ति, प्रवृत्ति विश्लेषण।
ठीक है ना, प्रवृत्ति विश्लेषण। कीवर्ड कई वर्षों के वित्तीय लेखों का विश्लेषण आपका किसके अंतर्गत आता है? ट्रेंड के अंतर्गत आता है। क्लियर? तो मैंने क्या बोला, क्या साहब बात हुई इस मेरे प्रवृत्ति विश्लेषण में कि आपके कई वर्षों के जो वित्तीय लेखों हैं उनका विश्लेषण क्या कहलाता है? प्रवृत्ति विश्लेषण कहलाता है। अभी देखो इसमें हम अवलोकन कर सकते हैं, जैसे कि हमने देखा 2018, 2019, 2020, ठीक है। 2019 में मेरा जैसे सपोज करो 1 लाख का प्रॉफिट था और 19 में 2 लाख का हो गया, फिर मेरा 3 लाख का हो गया। तो क्या बता रहा है कि साहब मैं कंटिन्यूसली क्या कर रहा हूँ साहब, ग्रोथ कर रहा हूँ। और कंटिन्यूसली ग्रोथ भी कैसे कर रहा हूँ कि देखो 1 से 2 हो गया, 100% हो गया, 2 से 3 हो गया मतलब 50% हो गया, one fifty, one hundred fifty percent हो गया। तो मेरे एक ट्रेंड मालूम पड़ रहा है मेरे बिजनेस का। क्लियर? ऐसे ही इसका संपत्तियों में भी हम देखते हैं, बैलेंस शीट जिसको हमने कहा, पहले मेरे पास एक कार थी, या यूँ कह लीजिए व्यवसाय में एक कार नहीं, पहले मेरे पास एक गैस था, एक गैस मतलब भट्टी थी, अब मेरे पास 3 गैस के चूल्हे हो गए, अब मेरे पास 2020 में 5 गैस के चूल्हे हो गए। तो मेरी क्या हो गई भैया, संपत्ति बढ़ गई। तो हम अवलोकन करते हैं पिछले वर्षों के जो मेरे वित्तीय लेन देन थे उनके माध्यम से कि भैया कि मेरी बिजनेस की प्रवृत्ति किस प्रकार की चल रही है। क्लियर? तो ये आपका क्या कहलाता है, ट्रेंड एनालिसिस कहलाता है, प्रवृत्ति विश्लेषण कहलाता है। रेशो हम समझेंगे सबसे लास्ट में। वर्टिकल, वर्टिकल हो गया साहब आपका अनुलंब वित्तीय विश्लेषण। क्या हो गया? अनुलंब वित्तीय विश्लेषण है ना। अब इसमें एक चीज का ध्यान करो आप, जब भी आपके वर्टिकल या अनु-, अनुलंब वित्तीय विश्लेषण आ जाएगा तो इसमें कीवर्ड आएगा। इसमें जो भी आपके लेखे हैं, जो भी आपकी मद हैं, वह प्रतिशत में उसका क्या होता है, विश्लेषण होता है। ठीक है, एक बार इसको समझ लो। जैसे इधर तो हो गए एसेट्स, इधर हो गए लाइबिलिटीज। एसेट से मेरा क्या तात्पर्य है कि साहब मेरे पास ये है फैक्ट्री, ठीक है, दूसरी मेरे पास डिलीवरी करने के लिए ये वाहन है या पिकअप, दो का ही ले लो आप एक बार, ठीक है। फैक्ट्री है मेरी साहब सपोज करो 1 लाख की और पिकअप है मेरी 10,000 की, तो टोटल मेरे पास एसेट कितनी हो गई साहब, 1,10,000 रुपए की। क्लियर? अब अनुलोम विश्लेषण में क्या होता है, ये जो मदें हैं इनकी तुलना प्रतिशत के हिसाब से होती है। कैसे कि यह जो है टोटल एसेट, ये तो मेरी क्या हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट। क्लियर? अब इस हंड्रेड परसेंट में मेरी फैक्ट्री का कितना प्रतिशत है ये मुझे निकालना होगा। तो ये कैसे निकल जाएगा साहब? एक लाख है, एक लाख बटे एक लाख दस हजार गुना सौ, ठीक है, जो भी आएगा वो आपका आ जाएगा। क्लियर? इसको अगर सिंपल बनाना है तो इसको ऐसे कर लो, फैक्ट्री मेरी नौ लाख की है और मेरी पिकअप एक लाख की है, तो मेरा कितने का हो गया साहब? दस लाख की मेरी एसेट हो गई, प्रतिशत ये सौ है तो फैक्ट्री का मेरी कितने प्रतिशत हो जाएगी? नाइन्टी परसेंट। और पिकअप मेरा कितना हो गया भैया? टेन परसेंट। मतलब मेरी जो एसेट है उसमें फैक्ट्री का रेशो कितना है? नाइन्टी परसेंट, और जो पिकअप है उसका रेशो कितना है? टेन परसेंट। अच्छा साहब, इसने आप प्रतिशत में क्यों लिया? देखो क्या है दोस्तों, जो अनुलंब विश्लेषण होता है, वर्टिकल विश्लेषण होता है, उसको प्रतिशत में इसलिए भी लेते हैं क्योंकि ये हमें हमारे व्यवसाय का मात्रात्मक विश्लेषण तो करता ही करता है, साथ में गुणात्मक विश्लेषण भी करता है। गुणात्मक कैसे? कि देखो साहब, मात्रा तो हो गई नौ लाख और गुणात्मक भी आपको मालूम पड़ गया नाइन्टी परसेंट। पिकअप मेरी एक लाख की है तो ये मुझे मालूम पड़ गया साहब दस लाख का जो सामान है उसमें से टेन परसेंट मेरा क्या है? पिकअप है। तो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों विश्लेषण आपके किसके अंतर्गत हो जाते हैं? वर्टिकल में आते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें जो मदों का विश्लेषण होता है उसमें एक हम जो मद मान लेते हैं प्रतिशत, इससे संबंध निकालते हुए हम बाकी मदों का विश्लेषण करते हैं। क्लियर? अब आप इसको कैसे पढ़ेंगे भैया, कैसे लिखेंगे? बड़ी सिंपल है। ये विवरण क्या करता है, कुछ सामान्य मदों के साथ एक वित्तीय विवरण में निहित मदों के बीच संबंधों को संकेत के रूप में दर्शाता है। और इसमें क्या होगा, इंपॉर्टेंट परसेंटेज वाली बात ध्यान कर लेना कि एक जो मद होती है वह प्रतिशत के रूप में दर्शाई जाती है और उस मद से अन्य मदों का संबंध ज्ञात किया जाता है। क्लियर? तो ये जो संबंध ज्ञात कर रहे हैं अपन किसमें कर रहे हैं, प्रतिशत में कर रहे हैं। क्लियर? इसमें कोई दिक्कत? और हमारी एक इसकी बड़ी सिंपल डेफिनेशन और हुआ करती थी, आ, <clears throat> वो ये थी इसमें, ऐसा वित्तीय विवरण विश्लेषण जिसमें आधार सौ मानते हुए प्रत्येक मद का प्रतिशत के रूप में संबंध स्थापित किया जाता है। ये आपका क्या कहलाता है, वर्टिकल या अनुलंब कहलाता है। दोनों ही डेफिनेशन ठीक है। आप एग्जाम्पल के रूप में भी उसको बता सकते हैं। एग्जाम्पल में ऐसे ही बता देना, आप यहाँ लिखना संपत्ति, यहाँ लिखना दायित्व। तो संपत्ति हो गई आपकी फैक्ट्री 90 परसेंट, पिकअप एक लाख, आप ऐसे बता सकते हो। यहाँ लाइबिलिटी लिख सकते हो। ठीक है, अब हम देख लेते हैं आपका फंड फ्लो।
फंड फ्लो, कोष प्रवाह, कोष प्रवाह सिंपल है, शब्दों को पकड़ना आसानी से बता पाओगे। ये बड़ा सिंपल है वैसे भी। ये जो फंड फ्लो है ना, इसके लिए साहब कोई मैंडेटरी नहीं है आपके अकाउंट्स में आपको बनाना ही है, बनाना नहीं, बनाया, बनाना है या नहीं बनाना है। पहली चीज़ तो क्या थी, इट्स नॉट मैंडेटरी. आपको लगता है बनाना है तो बना लो, नहीं तो भैया कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आगे बताऊंगा मैं आपसे बात क्यों कर रहा हूँ। अब फंड फ्लो में कुछ भी नहीं है। ये जो कोष है, इस कोष में कहाँ से आपके पास पैसा आ रहा है और कहाँ पैसा जा रहा है, यह ही आपका केवल कोष प्रवाह होता है। जैसे कि मेरे पास आलू खरीदने के लिए सौ रुपये में लेके आया, ठीक है, तो ये तो मेरा क्या हो गया, इनफ्लो हो गया, सॉरी आउटफ्लो हो गया। आउटफ्लो मतलब पैसा मेरा बाहर गया। कैसा? क्योंकि सौ रुपये के आलू आ गए और आलू आने के बदले मैंने पैसा दुकानदार को दे दिया, ठीक है। अब क्या हुआ, ये आलू बन गए और मैंने फिर क्या किया, सौ रुपये का आलू के समोसे बना के बेच दिए, सौ की जगह दो सौ के बेच दिए, सौ की जगह दो सौ के बेच दिए, तो दो सौ क्या हो गया साहब, मेरा इनफ्लो हो गया। क्लियर। अब इसमें केवल यही होता है, कोषों में जो आपका पैसा आ रहा है और जो कोष में आपका पैसा जा रहा है, इसका ही विश्लेषण करना आपका फंड फ्लो एनालिसिस कहलाता है कि मेरे फंड में फ्लो कहाँ से हो रहा है, मेरे कोष में पैसा आ कहाँ से रहा है और जा, जा कहाँ से रहा है, यही हम इसके अंतर्गत देखते हैं। क्लियर। डेफिनेशन में आप लिख सकते हो कोषों के स्रोत, ठीक है ना, मतलब सोर्स और निकास का विश्लेषण जिस विधि से किया जाता है वही विधि आपकी क्या कहलाती है, कोष प्रवाह विश्लेषण विधि कहलाती है। क्लियर। तो हमने क्या बोला साहब, कोषों का स्रोत आपको पता हो और कोषों का निकास का आपको पता हो, यह हम देखते हैं जिस आ, स्टेटमेंट में, वह आपका क्या कहलाता है, फंड फ्लो एनालिसिस कहलाता है। कोषों के स्रोत एवं कोषों के निकास के आधार पर जिन वित्तीय विवरणों का विश्लेषण किया जाता है वह आपका फंड फ्लो कहलाता है। सिंपल। अब हम देख लेते हैं कैश फ्लो।
देखो मैंने आपसे क्यों कहा था कि मैंडेटरी है, ये मैंडेटरी नहीं है, उसका कारण है ये जो कैश फ्लो होता है ना मेरे प्यारे दोस्तों, ये बिजनेस में अकाउंटिंग प्रिंसिपल है, ये आपको मैंडेटरी है कि आपको मेंटेन करना ही करना पड़ेगा। तो फंड फ्लो और कैश फ्लो में हमने पहला अंतर तो क्या देख लिया भैया, ये मैंडेटरी नहीं है। कैश फ्लो जो आपको भैया कैश फ्लो है ये आपको मैंडेटरी है मेंटेन करने के लिए। और ये जो मेंटेन होता है हमारे एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है थर्ड करके, जैसे आर्टिकल होता है ना अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, ऐसे ही ये प्रिंसिपल होता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्ड, ठीक है। इसके अंतर्गत आपको भैया ये क्या करना पड़ेगा, इस फॉर्मेट को मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का ये थर्ड फॉर्मेट है, इसके अकॉर्डिंग आपको ये कैश फ्लो देखना ही देखना पड़ेगा, मतलब मेंटेन करना ही करना पड़ेगा, और इसी के अकॉर्डिंग आपको बनाना भी है। अच्छा, अब कैश फ्लो है, बड़ी सिंपल सी बात है और भी सरल है। कैश कहाँ से आ रहा है, कैश कहाँ पे जा रहा है, इसके जो विवरण है उस विवरण का विश्लेषण करना ही आपका क्या कहलाता है, कैश फ्लो एनालिसिस कहलाता है। क्लियर? तो हमने क्या देखा कैश फ्लो में, और भी सिंपल है, किसी संस्थान के रोकड़ का अंतर्वाह एवं बहिर्वाह, इसका विश्लेषण करना ही आपका क्या कहलाता है, कैश फ्लो एनालिसिस कहलाता है। किसी भी संस्थान का क्या अंतर्वाह, किसका, कैश का, रोकड़ का अंतर्वाह और रोकड़ का ही बहिर्वाह आपका क्या कहलाता है, कैश फ्लो एनालिसिस कहलाता है। सिंपल। और मैं फिर कह रहा हूं दोस्तों, आपको पीएचडी नहीं करनी है इसमें, लेकिन ये जो समझाया ये पर्याप्त है इसकी डेफिनेशन आपको समझने के लिए। कैश फ्लो में हमने क्या देखा, किसी भी संस्थान के रोकड़ का अंतर्वाह एवं बहिर्वाह, क्या अंतर्वाह एवं बहिर्वाह को दर्शाता है, और यही विवरण का विश्लेषण करना आपका कैश फ्लो एनालिसिस कहलाता है। क्लियर है? इसमें कोई संकट? आप इसमें जोड़ना चाहें तो ये भी जोड़ सकते हैं कि संस्थान को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्ड के अकॉर्डिंग इसको मेंटेन करना भी अनिवार्य है। क्लियर? अब एक मैंने ऊपर लिखा है आपको ड्यू पॉइंट, इसको भी देख लो आप। हमने क्या क्या देख लिया, हमने क्षैतिजीय विश्लेषण देखा, उसमें क्या की पॉइंट था, दो समयावधि, ठीक है ना, दो समयावधि के जो हमारे वित्तीय विवरण थे उनका विश्लेषण करने थे। फिर हमने देखा प्रवृत्ति, ट्रेंड क्या चल रहा है। ट्रेंड में हमने कई वर्षों का देखा, वित्तीय विवरणों का विश्लेषण किया, लेकिन उसमें मेन चीज हमने क्या देखी, हाँ नहीं सॉरी वो वर्टिकल का था, ठीक है ना। ट्रेंड में हमने क्या देखा, कई वर्षों का जो वित्तीय विवरण थे उनका हमने विश्लेषण किया, पिछले वर्ष क्या था, उससे पिछले वर्ष हमारे यहाँ पे क्या वित्तीय विवरण की स्थिति थी, यह एनालिसिस करना ही आपका ट्रेंड एनालिसिस कहलाता है। रेशो अभी हम देखेंगे। वर्टिकल में हमने क्या देखा था, वर्टिकल में हम एक बेस मान लेते हैं, एक आधार मान लेते हैं, ठीक है ना, और आधार हम 100 मानते हैं, इसमें ये कंपलसरी है, वर्टिकल में 100 मानते हैं, और ये आधार 100 मान के हम प्रत्येक मदों का इस आधार से संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है ना। प्रत्येक आइटम जो हमारे लेखों में लिखी हुई है कि सेल्स कितनी है, परचेज कितनी है, एसेट्स कितनी है, उसको अगर एसेट है तो पूरी एसेट को हम 100 मान लेंगे, फिर 100 के अकॉर्डिंग देख लेंगे कि हमारे पास संपत्ति कौन कौन सी कितनी है, क्लियर। जितनी होंगी उसको हम परसेंटेज में क्या करेंगे, शो कर देंगे। ये हमारा क्या कहलाता है, अनुलंब विश्लेषण, वर्टिकल विश्लेषण कहलाता है। अगला फंड फ्लो, सिंपल सी बात है, कोष में कहाँ से भैया अंतर्वाह बहिर्वाह हो रहा है, मतलब कोष में कहाँ से आपके निकास हो रहा है और कोष में कहाँ से आपके कोष आ रहा है, ये हम किस में देखते हैं, फंड फ्लो एनालिसिस में देखते हैं। और कैश फ्लो में हमने क्या देखा भैया, कहाँ रोकड़ अंतर्वाह और कहाँ रोकड़ का बहिर्वाह हो रहा है, इसकी विवरण का विश्लेषण करना आपका क्या कहलाता है, कैश फ्लो एनालिसिस कहलाता है। क्लियर। अब हम देख लेते हैं ड्यू पॉइंट और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्ड, आप ये लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, पर ज़्यादा होशियारी आपको कहीं दिखाने की आवश्यकता नहीं है। अब आ गए साहब हम ड्यू पॉइंट में। ड्यू पॉइंट लेने से पहले एक बार पुनः देख लो भैया क्या क्या हमने देख लिया। हाँ, हमने देख लिया था हॉरिजॉन्टल, हमने देख लिया था ट्रेंड, रेशो हम देखेंगे, वर्टिकल हमने देख लिया, फंड फ्लो, कैश फ्लो हमने देख लिया, और अगला आ गया हमारा ड्यू पॉइंट। ड्यू पॉइंट बड़ा सिंपल है साहब, ड्यू पॉइंट में कोई बड़ा लफड़ा नहीं है। ड्यू पॉइंट में आपको बस ध्यान का रखना है लाभांश। किसको ध्यान रखना है आपको, लाभांश। और लाभांश में मेरे दोस्तों आपको क्या ध्यान रखना है कि हम जितना ड्यू पॉइंट में बेसिकली क्या होता है कि जो शेयर्स होते हैं उनमें जितना लाभांश अर्जित हो रहा है वह उसमें दर्ज होते हैं, और वो लाभांश जिस विवरण में दर्ज होते हैं उनका एनालिसिस करना ही क्या कहलाता है, ड्यू पॉइंट एनालिसिस कहलाता है। कैसे देखो, जैसे कि हमने व्यापार चालू किया हाँ एक हज़ार रुपये में, ठीक है। अब इस एक हज़ार रुपये में जैसे आपने और मैंने अपन दोनों ने मिलकर व्यवसाय चालू किया, और मेरे पास तो इसके शेयर्स थे साठ और आपके पास थे चालीस, क्लियर। और एक शेयर्स अपना दस रुपये का था, तो भैया मेरे पास कितने रुपए के शेयर्स हो गए, छः सौ रुपये के। आपके पास कितने रुपए के शेयर्स हो गए, चार सौ रुपये के, क्लियर। अब हमने प्रथम जो माह था उसमें लाभ कमाया सौ रुपये, कितना लाभ कमाया, सौ रुपये, ठीक है ना। मेरे पास कितने शेयर्स हैं, साठ, आपके पास हैं कितने, चालीस, तो भैया मुझे कितने रुपए मिलेंगे सौ में से, साठ रुपये मिल जाएंगे।
और आपको कितने मिल जाएंगे? चालीस रुपये मिल जाएंगे। क्लियर? तो प्रत्येक शेयर पर मुझे कितना लाभांश मिला? छः रुपये। और आपको कितना मिला? चार रुपये। चार रुपये तो मिला आपको एक तरीके से देखा जाए तो। दस शेयर थे, मेरे पास दस थे तो मुझे साठ मिले, सॉरी मेरे पास साठ थे तो मुझे साठ मिले और आपके पास चालीस थे तो आपको चालीस मिले। क्लियर? कैसे मिले? क्योंकि भैया हमें सौ रुपये लाभांश मिला और टोटल हमारे पास दोनों के पास शेयर कितने थे? सौ। मतलब हमें जो लाभांश मिला प्रत्येक शेयर पे कितने रुपए मिले? एक रुपए मिले। क्लियर? इसीलिए भैया साठ शेयर थे तो साठ रुपए मिले, चालीस शेयर थे तो आपको कितने रुपए मिले? चालीस रुपए। तो ये जिस आ, विवरण में ये सारी लाभांशों के बारे में मेंशन करते हैं, अंकन करते हैं, वो ड्यू पॉइंट होता है, ठीक है ना। और ये ड्यू पॉइंट एनालिसिस बेसिकली क्या बताया था कि यहाँ जहाँ पर भी आप ये विश्लेषण कर, जहाँ जिस विवरण में भी आप अपने शेयरों का लाभांश के बारे में लेखा अंकन कर रहे हो, उसका विश्लेषण जब आप करोगे तो वह विश्लेषण आपका क्या कहलाता है? ड्यू पॉइंट एनालिसिस कहलाता है। अंशों पर अर्जित लाभांश पर जो आधारित विश्लेषण होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? ड्यू पॉइंट एनालिसिस कहते हैं। क्लियर? ड्यू पॉइंट एनालिसिस आपको क्लियर हो गया? क्या एनालिसिस था? अंशों पर अर्जित लाभांश पर आधारित विवरण का विश्लेषण करना ही आपका ड्यू पॉइंट एनालिसिस कहलाता है। अंशों पर आधारित आ, अंशों पर आधारित अंशों अंशों के लाभांश पर आधारित विवरण का विश्लेषण करना ही आपका ड्यू पॉइंट एनालिसिस या ड्यू पॉइंट विश्लेषण कहलाता है। हिंदी अंग्रेजी में चक्कर मत पड़ना, ड्यू पॉइंट ही आएगा, आपको ड्यू पॉइंट ही लिखना है इसमें। क्लियर? पुनः एक बार बोल दूं, अंशों पर अर्जित लाभांश पर आधारित विवरण का विश्लेषण करना ही ड्यू पॉइंट कहलाता है। क्लियर? रटने की आवश्यकता नहीं है। अब हमारा इंपॉर्टेंट बच गया fund flow analysis. Fund flow analysis को और देख लेते हैं। सॉरी माफ करना, रेशियो एनालिसिस रह गया ना। रेशियो एनालिसिस इंपॉर्टेंट है। रेशियो एनालिसिस देखिए, हमारे कॉमर्स में या हमारे मैनेजमेंट में ये तीन ही प्रकार नहीं होते हैं, हमारे तो छः या सात प्रकार भी होते हैं, लेकिन हमें जो बेसिक सारी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाए जो इंपॉर्टेंट हो वो हमें देख लेने चाहिए। ये तीन तो इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें इनको, इनको तो देखना ही देखना चाहिए। क्लियर? मैं चाहता था इसमें आपको एक भी बता के छोड़ सकता था, लेकिन तीन तो हमें देखना ही चाहिए। देखिए रेशियो एनालिसिस में क्या होता है कि हम अनुपात के आधार पर हमारे जो वित्तीय विवरण है उनका विश्लेषण करते हैं। क्लियर? अब इसमें देखो किस प्रकार से करते हैं, देखो पहला है आपका द्रवता अनुपात, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी रेशियो। लिक्विडिटी से क्या तात्पर्य है? जैसे कि लिक्विडिटी मतलब कि आपके पास हाथ में कैश कितना है, ये आपका लिक्विड जो मनी होती है उसको यही बोलते हैं। और संपत्ति होती है वो आपकी हार्ड मनी होती है। ये तो लिक्विड है, लिक्विड में मतलब जैसे कि तुरंत आपको ज़रूरत पड़ी निकाल के आपने पकड़ा दिया, तो लिक्विड मनी क्या हो गई आपकी कैश हो गई। जैसे मैं कोई व्यवसाय कर रहा हूँ, अपनी हलवाई की दुकान है, समोसे अपने बनाने हैं, अपने जो गल्ला है उसमें जितने भी नोट पड़े हैं वो सारी आपकी लिक्विड एसेट कहलाएगी। क्लियर। अब उसमें हमें ये देखना होता है, द्रवता अनुपात में हम ये देखते हैं कि हमारी क्षमता कितनी है चालू दायित्वों को चुकाने की। चालू दायित्व से मेरा तात्पर्य जैसे कि मैंने आज सुबह आलू खरीद के लेके आया, तो आलू के पैसे चुकाने की मेरे पास क्षमता है या नहीं है, ये मेरा क्या है, द्रवता अनुपात के माध्यम से मैं चेक कर पाऊंगा। ठीक है ना, कि मेरे भैया जो चालू मेरे जो लाइबिलिटीज मतलब करंट लाइबिलिटीज़ हैं उनको चुकाने की मेरी क्षमता कितनी है, मेरे जो चालू दायित्व हैं उनको चुकाने की क्षमता कितनी है। क्लियर। ऐसे ये तो करंट लाइबिलिटीज़ है, एक हमारे फिक्स्ड लाइबिलिटीज़ होती हैं, जैसे कि आ, मैंने कोई लोन लिया, पाँच साल दस साल के लिए लोन लिया, वो तो फिक्स्ड लाइबिलिटीज़ है, वो करंट लाइबिलिटीज़ में नहीं आते। जो दीर्घ अवधि तक चलती हैं वो आपके फिक्स्ड लाइबिलिटीज़ के अंतर्गत आती है। ये तो भैया डेली के डेली चाहिए वो चुकाने के लिए, तेल चाहिए भैया समोसे बनाने के लिए, मैदा चाहिए दुकान से लेके आने के लिए, मेरे पास वो क्षमता है या नहीं है। ये चेक कहाँ से होती है, इस लिक्विडिटी रेशियो से होती है, द्रवता अनुपात से होती है। ठीक है, अब आप देखें ये सी ए मैंने लिखा है और सी एल लिखा है। सी ए क्या है आपका, करंट एसेट, कैश भी हमारा लिक्विड आता है, करंट एसेट में आता है। और सी एल क्या है आपकी, करंट लाइबिलिटी। हिंदी माध्यम हो चाहे अंग्रेजी माध्यम हो उसको इसी तरीके से याद कर लेना। वैसे ये चालू संपत्ति, ये चालू दायित्व होते हैं। क्लियर। आप इंग्लिश में भी लिख के आएंगे तो वो एक नंबर नहीं काटेगा आपके, क्योंकि मेरा हिंदी मीडियम से था, हम भी इसी को इसी प्रकार से लिख के आया करते थे, कोई दिक्कत नहीं होती थी। ये क्या बताता है आपका, करंट रेशो बताता है। क्या बताता है, करंट रेशो बताता है कि भैया वर्तमान में मेरी जो लाइबिलिटीज़ है वो तो इतनी है और मेरी एसेट इतनी है। ठीक है ना। जैसे सपोज करो मेरे पास एसेट है सौ रुपये की और मेरी लाइबिलिटीज़ कितनी है बीस रुपये की, तो मेरा रेशो कितना आ गया, पाँच आ गया। ठीक है ना। मतलब कि मेरी चुकाने की क्षमता कितनी है, एक तरह से पाँच गुनी है। क्या, तो बाजार से मुझे अच्छे से भैया सामान उधार पे मिलने की खूब संभावना रहेगी। क्लियर। तो मैंने क्या देखा कि current asset upon current liabilities, ये क्या है, करंट रेशो बताता है। पहला हमने क्या देखा, लिक्विडिटी रेशो में। क्लियर। अगला देखो साहब, इसमें अगला आता है इसमें लिक्विडिटी रेशो। ठीक है, इसको एसिड टेस्ट भी बोलते हैं इस वाले को। ठीक है, कैश और ये करंट लाइबिलिटीज, ठीक है। कहने का तात्पर्य है कि भैया मेरे पास पैसा कितना पड़ा है और मेरी करंट लाइबिलिटीज़ कितनी है। इसमें भी हम यही देखते हैं, इसमें पैसों के माध्यम से देखते हैं। करंट एसेट्स में अन्य कुछ ऐसी चीज़ें भी आ जाती हैं जैसे कि अपने स्टॉक वगैरह हैं, वह भी इसमें आ जाती है। लेकिन ये क्या आता है, ये आपके शुद्ध रूप से पैसों से संबंधित हो जाता है, ठीक है। तो हमने क्या देखा लिक्विडिटी रेशियो में, liquidity assets upon current liabilities, ठीक है, liquidity assets upon current liabilities, clear. ये हमारा क्या कहलाता है, लिक्विडिटी रेशियो कहलाता है, और इसी को हम एसिड टेस्ट भी बोलते हैं। क्लियर है? चलो देखो, किसी भी तरह की कोई भी तुम्हारे शंका हो ना तो मुझे आप कमेंट में छोड़ देना लिख के, जैसे नेक्स्ट क्लास आएगी उसमें हम उसको पूरा कर लेंगे। अगला शोधन अनुपात। शोधन अनुपात क्या होता है? शोधन हो गया भैया, जैसे कि इस अनुपात के माध्यम से ये देखा जाता है कि मेरी ऋण चुकाने की क्षमता कितनी है। क्या मेरी ऋण चुकाने की क्षमता देखी जाती है किसमें? शोधन अनुपात में। तो शोधन अनुपात क्या हो गया? किसी भी संस्था का जो स्वामी है, ठीक है ना, उसके ऋण के बारे में जानकारी उसे प्राप्त होती है और बाजार वालों को ये मालूम प्राप्त होता है कि भैया ऋण चुकाने की इसकी क्षमता है या नहीं है। क्लियर? शोधन अनुपात। अब इसका जो सूत्र है वो देख लो, रटने की जरूरत नहीं है। टोटल एसेट्स, अब ठीक है ना, टोटल एसेट जैसे अपनी दुकान थी हलवाई की, तो हलवाई की दुकान पे अपन ने एसेट संपत्ति में क्या आ गया, जितने भी भैया सामान थे मेरे, ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए मुझे जो यूज़ में लेने थे, कढ़ाई, करछा, सिलेंडर वगैरह सब, गैस वगैरह, वो सारी मेरी किस में आती है, एसेट्स में आती है, संपत्ति में आती है, टोटल एसेट्स आती हैं, ठीक है। और आउट टोटल आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटीज़, इस लाइबिलिटीज़ में मेरी दोनों प्रकार की लाइबिलिटीज़ आ जाती हैं, ठीक है ना, निकट भविष्य की भी और दीर्घकालीन भविष्य की भी। इसको इसी प्रकार से समझो आप, ठीक है। जैसे कि दस हज़ार रुपये तो मेरा टोटल एसेट है और मेरी टोटल लाइबिलिटीज़ कितनी है, आठ हज़ार, ठीक है ना। तो क्या मुझे बैंक लोन दे देगी कि दे देगी? बिल्कुल। अगर ये मेरी लाइबिलिटीज़ पंद्रह हज़ार की हो और मेरे पास टोटल एसेट ही अगर दस हज़ार हो, ये टेन के लिखा है मैंने, के डिनोट्स थाउजेंड, दस हज़ार हो तो क्या मुझे बैंक लोन दे देगा क्या? नहीं देगा। कभी भी आप होम लोन लेने जाते हो तो क्या करता है, आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू देखता है। अगर मेरी प्रॉपर्टी की वैल्यू एक करोड़ रुपए है तो क्या वो आपको एक करोड़ से ज़्यादा लोन देता है? नहीं देता। वो आपको क्या करता है, इसका एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट तक लोन दे देता है, मतलब नब्बे लाख का आपको लोन दे देगा मैक्सिमम।
तो ये जो है शोधन अनुपात में हमें मालूम पड़ गया कि भैया इस बंदे की टोटल एसेट तो इतनी है और इसकी लाइबिलिटीज इतनी है। तो इससे हमें ये मालूम पड़ गया कि इसकी शोधन करने की क्षमता कितनी है, ऋण चुकाने की इसके धंधे के स्वामी की कितनी है। क्लियर? तो total outstanding liabilities upon total asset. कई बार एक प्रश्न आ जाता है इसी में शोधन अनुपात में कि आपकी जो इक्विटी है, इक्विटी भी तो संपत्ति होती है ना, और डेट मतलब ऋण होता है, आपकी संपत्ति में ऋण चुकाने की क्षमता कितनी है, या यूँ आ जाता है ये डेप्ट इक्विटी रेशियो करके आ जाता है। ये एग्जाम में हमारे क्वेश्चन आया हुआ है अपने आरएस में, सिंपल पूछा था डेप्ट इक्विटी रेशियो बताओ, ऋण शोधन ये जो अनुपात था ये पूछा था, कुछ नहीं करना था, ऊपर डेप्ट लिखना था नीचे इक्विटी लिखना था, पूरे दो नंबर मिल जाने थे। क्लियर? अगला देखो लाभदायकता अनुपात, कि भैया मुझे किस अनुपात में मेरे धंधे को लाभ हो रहा है। इसमें कैसे देखेंगे? सिंपल, दो तरह का प्रॉफिट लेके चलेंगे, ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट हम हमेशा लाभ किस पे देखते हैं? सेल्स पे देखते हैं, क्लियर, विक्रय पे देखते हैं। किस पे देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? विक्रय पे देखते हैं। तो मैंने देखा विक्रय पे मेरा सकल लाभ ग्रॉस प्रॉफिट हुआ कितना, वो देखने के लिए मैं कैसे करूंगा, सकल लाभ को विक्रय से भाग दे दूंगा और सौ से गुणा कर दूंगा तो मेरा लाभ आ जाएगा। कैसे? ग्रॉस प्रॉफिट जैसे सपोज करो मेरा हुआ बीस रुपये और सेल्स हुई थी मेरी सौ, तो मेरा कितना प्रतिशत लाभ हो गया भैया सकल? बीस रुपये हो गया। नेट प्रॉफिट, अब देखो इसमें नेट प्रॉफिट में क्या होगा कि ये जो मेरा ग्रॉस प्रॉफिट है इसमें से जो टैक्स वगैरह चले जाएगा तो उसको घटाने के बाद जो पैसा बचेगा वो मेरा क्या कहलाता है? नेट प्रॉफिट कहलाता है। क्लियर? या यूँ कह लीजिए कि मेरे जो एक्सपेंसेस हैं इनडायरेक्ट वो सारे इसमें से हटा दूंगा तो मेरा नेट प्रॉफिट बच जाएगा। आपको तो केवल ये ध्यान रखना है, वो आपसे पूछेगा एग्जामिनर कि बताइए रेशियो एनालिसिस के अंतर्गत या लाभदायक अनुपात के, लाभदायक अनुपात के बारे में बताइए, तो कुछ नहीं करना, ये दो फॉर्मूले लिख देना आप तो, ठीक है ना। यही कह सकते हैं कि वित्तीय विवरण का विश्लेषण की तकनीक जिसके अंतर्गत हम व्यवसाय की लाभदायकता को जांचने के लिए लाभदायक अनुपात का यूज लेते हैं, ठीक है, मतलब लाभदायकता अनुपात को काम में लेते हैं। और नीचे दो लिख देना, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो और नेट प्रॉफिट रेशियो, और सिंपल सा ये फॉर्मूला लिख देना, दो में से दो नंबर पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। तो हमने क्या देख लिया, वित्तीय विवरणों का विश्लेषण देख लिया। वित्तीय विवरण के विश्लेषण में हमने सात पॉइंट देखे थे, विश्लेषण की टेक्निक्स देखी थी। कौन कौन सी देखी थी? एक तो हमने हॉरिजॉन्टल क्षैतिज देखी थी, फिर हमने कौन सी देखी थी, एक हॉरिजॉन्टल देखी तो वर्टिकल भी हमने देखी थी, अनुलंब तकनीक। फिर हमने एक देखी थी इसमें ट्रेंड एनालिसिस। ट्रेंड एनालिसिस क्या था, प्रवृत्ति विश्लेषण हमने देखा था। फिर हमने दो और देखे थे, वो बड़े अच्छे से थे, कैश फ्लो और फंड फ्लो। कैश फ्लो में हमने क्या देखा था, रोकड़ प्रवाह का विश्लेषण देखा था। एक हमने देखा था फंड फ्लो, हाँ, कोष प्रवाह का विश्लेषण देखा था। एक हमने देखा था ड्यू पॉइंट विश्लेषण देखा था। छठा, सातवां हमने क्या देख लिया, रेशियो एनालिसिस। रेशियो एनालिसिस को हमने तीन पार्ट में बांट लिया था। लिक्विडिटी रेशियो की तरलता अनुपात क्या है मेरे व्यवसाय की, वो हमने देखी थी। शोधन अनुपात किसी कंपनी का जो स्वामी है उसकी ऋण चुकाने की क्षमता कितनी है, शोधन करने की क्षमता कितनी है, वह हमने इस अनुपात से देख ली थी। तीसरा हमने देखा था भैया कि जो मेरा व्यवसाय है उसमें लाभदायकता कितनी हो रही है, वह अनुपात हमने चेक करने के लिए लाभदायकता अनुपात देखा था। एक ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो देखा था, एक नेट प्रॉफिट रेशियो देखा था। क्लियर? तो ये क्या हो गया हमारा वित्तीय विवरण विश्लेषण की तकनीक हो गई। अब हम देख लेंगे भैया हमारी डबल एंट्री सिस्टम पे आ जाएंगे, डबल एंट्री सिस्टम देख लेंगे और उसके पश्चात डबल एंट्री सिस्टम हो जाएगा। उसके बाद हम अंकेशन कर लेंगे ऑडिटिंग, एक और एक दो, निष्पादन बजट और शून्य आधार, मतलब कि ढाई घंटे के अंतर्गत हम इसके बाकी चीज़ों को कंप्लीट कर लेंगे। तो हम कल इसको मान के चलो कि डेफिनेटली कल पूरा ये आपका खंड से पूरा हो जाएगा। और खंड ब में देखो जो आपके बच जाएंगे लीडरशिप और मोटिवेशन थ्योरीज, वो पाँच छः घंटे लेंगे, तो उनको भी हम लेके इसको पूरा कंप्लीट कर देंगे। परसों आपका पूरा खंड ब और खंड स कंप्लीट हो जाएगा और पैरेलली हम चालू कर देंगे हमारा पब्लिक एड का भी पार्ट। ठीक है, देखो जो अच्छे पार्ट्स हैं जो आपको अच्छे नंबर दिला सकते हैं उनको हम पहले एक बार समझ लेंगे, रटने की आवश्यकता नहीं है, इतना भी हमें ध्यान रह गया तो हम औरों से बहुत आगे निकल जाएंगे। धन्यवाद।